किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube channel. आलू की फसल से अच्छी पैदावार लेने के लिए कंद का विकास होना बेहद ज़रूरी है। अगर आलू के कंदों की संख्या ज़्यादा होगी, कंद का आकार बड़ा होगा, तो तब ही हमें आलू की खेती से ज़्यादा उपज उत्पादन मिल पाएगा। आलू में जब कंद बनना शुरू हो जाता है उस समय अधिकतर किसान भाई कुछ गलतियां करते हैं, जिससे कंद का विकास नहीं होता है, कंद का आकार भी नहीं बढ़ पाता है और अंत में आलू की पैदावार भी कम निकलती है। इस वीडियो में मैं आपको कंद बनते समय आलू में तीन गलतियां बताने वाला हूं, जिनका अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप आलू की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाइए, जिससे हम कोई भी नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, आलू की फसल जब 45 से 50 दिन के आसपास आती है उस समय आलू में कंद का विकास होना शुरू हो जाता है। कुछ अगेती वैरायटियाँ भी आती हैं जिनमें कंद बनना शुरू हो जाता है। किसान भाइयों, जब आलू में कंद बनना शुरू हो जाए उस समय आपको आलू में यूरिया का प्रयोग नहीं करना चाहिए। किसान भाइयों, यूरिया की पौधे को वानस्पतिक विकास के लिए आवश्यकता होती है, लेकिन आलू में जब कंद बनना शुरू हो जाता है उस समय आलू में यूरिया की किसी भी प्रकार से ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। यूरिया में मौजूद नाइट्रोजन एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ाती है। आलू में अगर कंद बनना शुरू हो जाता है और उस समय अगर हम यूरिया का प्रयोग करते हैं तो इससे पौधे की ग्रोथ बढ़ती है, जिससे कंद का विकास अच्छे से नहीं हो पाता है और कंद उतना बड़ा भी नहीं बन पाता है। तो जब कंद बनना शुरू हो जाए तो आप ज़्यादा मात्रा में यूरिया का प्रयोग ना करें। इसके अलावा आलू में जब कंद बनना शुरू हो जाए उस समय आप कंद बढ़ाने वाले खाद उर्वरकों का प्रयोग करें, जिससे कंद की साइज भी बढ़ सके और कंद चमकदार बने। कंद का विकास करने वाले खादों की बात करें तो आप पानी में घुलनशील एनपीके खादों का प्रयोग भी कर सकते हैं, जैसे कि एनपीके जीरो बावन चौंतीस, एनपीके जीरो जीरो पचास और इनके साथ आप बोरोन का प्रयोग भी कर सकते हैं। इनके अलावा आप कैल्शियम नाइट्रेट और ह्यूमिक एसिड जैसे खाद उर्वरकों का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, इन खादों का प्रयोग करने से आलू के कंदों की साइज को बढ़ाया जा सकता है, आलू को चमकदार भी बनाया जा सकता है। जब आलू में कंद बनना शुरू हो जाता है तो आप कंद बढ़ाने वाले खाद उर्वरकों का प्रयोग करें, जिससे कंद की साइज को आसानी से बढ़ाया जा सके। इसके अलावा जब आलू में कंद बनना शुरू हो जाए उस समय पौधे को पर्याप्त नमी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
यानी कि अगर आपके आलू में कंद बनना शुरू हो चुका है तो आप मिट्टी को ऊपर चढ़ाकर उसमें सिंचाई करते रहे, जिससे मिट्टी में पर्याप्त नमी बनी रहेगी, जिससे कंद का विकास बेहतर तरीके से होगा, कंद आकार में बड़ा बनेगा और कंद में एक प्रकार की चमक पैदा होगी, जिससे हमारा उत्पादन भी ज़्यादा निकलेगा। तो आलू में जब कंद बनना शुरू हो जाए तो आप इन बातों का ध्यान रखें, जिससे आलू के उत्पादन को आसानी से बढ़ाया जा सकता है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद। जय किसान।